हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका। महानिदेशालय केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल गृह मंत्रालय से लेटर जारी हुआ है। इस लेटर में आपको बहुत सारे डाउट्स देखिए मैं बताने जा रहा हूं आपके, जो क्लियर कर देंगे कि cisf joining बहुत बड़ा एक प्रश्न था हमारे cisf में जो सेलेक्ट हो गए हैं साथियों का, उनके बारे में पूरा डिटेल बता देंगे। ट्रेनिंग सेंटर आपके कौन से हैं वो बता देंगे। आप यदि ट्रेनिंग एक्सटेंशन चाहते हैं, आप कोई दूसरी तैयारी कर रहे हैं या आपका कोई फैमिली प्रॉब्लम है या <clears throat> कोई भी वैलिड देखिए आपको support, supporting documents, valid proof आपको देकर आप एक्सटेंशन चाहते हैं तो उसका भी प्रावधान होता है। उसका बहुत सारे साथियों को पता नहीं होता, इस वजह से वो एक्सटेंशन नहीं मांग सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिए कोर्ट केसेस के बारे में भी हम बात करेंगे कि जो हमारे कोर्ट केसेस के साथी हैं उनका भी क्या प्रोसेस चल रहा है और जो कोर्ट केस का जो मैटर होता है उसको ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट में क्यों उसको मेंशन किया जाता है और कौन से को किया जाता है वो आपको बता देंगे। वेटिंग लिस्ट का जो हमारा पॉइंट है कि वेटिंग लिस्ट बनने जा रही है या नहीं बनने जा रही है, उसका जो, जो मेडिकल डायरेक्टरेट का जो लेटर है उसमें जो कैंडिडेट्स के लिए बताया गया है वो किस आधार पर बताया गया है, और मेडिकल की वैलिडिटी जो एक डेढ़ साल की हो गई है, एक साल होती थी, वो उसके बारे में पूरा आपको क्लियर कर देंगे। वो लेटर जो है वो अभी जो cisf ने जो डोजियर्स आपका स्क्रूटनी किया है उसमें भी अब देखिए जो हमारे cisf के जो साथी हैं उसमें भी अभी कुछ ऐसे हैं जिनके, जिनके ज्वाइनिंग लेटर्स जो हैं वो रुक जाएंगे। cisf के हमारे साथी पूछते हैं कि ज्वाइनिंग लेटर इशू हो गए क्या, ट्रेनिंग कब से शुरू होगी, उसका जैसे ही हम रिप्लाई करते हैं कहते हैं ज्वाइनिंग लेटर इशू हो गया क्या, तो ज्वाइनिंग लेटर इशू हो गया नहीं हो गया वो भी आपको बता देंगे। अब ये जो लेटर है ये किस डेट का है वो आपको बता देता हूँ सबसे पहले तो। तो ये लेटर जो है आपका 7 मई 2021 को ये सिग्नेचर हुआ है। इस पर कहाँ गया है, all sector inspectors general cisf का ये आईजी हेडक्वार्टर है, यहाँ पर गया है। आईजी ट्रेनिंग को गया है। All chairpersons dossier scrutiny boards. देखिए आपका जो फाइल होता है उसका पूरा चेकिंग होता है और उसके लिए एक बोर्ड बनता है अधिकारियों का और उसको सब लोग चेक करते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम होती है, कोई दूर करने वाली है या नहीं दूर करने वाली है, कोई ऐसा तो नहीं है कि कोई कैंडिडेट फ्रॉड करके इसमें भर्ती होने की कोशिश कर रहा है, डोमिसाइल जो है वो गलत लगा हुआ है, डोमिसाइल स्टेटस राजस्थान शो कर रहा है लेकिन डोमिसाइल सॉरी डोमिसाइल स्टेटस जो है वो दिल्ली शो कर रहा है और डोमिसाइल जो है वो राजस्थान का लगा हुआ है। तो वो फॉर्म भरने में कुछ विसंगतियाँ होती हैं। जो ये ऑनलाइन फॉर्म आपका फिल हुआ इसमें कुछ लोगों को पता था कि बहुत शातिर तरीके से उन्होंने फॉर्म भरने में कुछ शातिराना तरीका इस्तेमाल किया और उससे वो फाइनल मेरिट तक पहुंच गए, लेकिन वो फाइनल मेरिट ये डोजियर स्क्रूटनी बोर्ड जो है वो उनका ज्वाइनिंग लेटर इशू नहीं होने देगा और यदि कोई गलती से हो भी जाता है तो वो वापस आ जाएगा।
रिक्रूटमेंट ऑफ कांस्टेबल जीडी, इसके बारे में देखिए बताया गया। इसमें हमारे वो साथी जो जे एंड के रैली भर्ती के जो साथी हैं उनका भी ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट इशू हो रहा है। अब यहाँ पर kindly refer this directorate letter of even number 236 dated, ये पुराने रेफरेंस दिए हैं। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहला पॉइंट है कि as per final result declared by staff selection commission 7,935 candidates male. अब इसमें मेल कितना है? मेल है 7,152 और 783 फीमेल है। कांस्टेबल जीडी ये 2018 के हैं और 629 कैंडिडेट्स जो हैं जिसमें से मेल 566 और फीमेल 63 हैं, वो हमारे जो J and K rally special भर्ती हुई थी 2019 की उसके हैं। कंडक्टेड बाय बीएसएफ, जो बीएसएफ ने कंडक्ट किया था, have been allocated to CISF for appointment to the post of constable GD. अब as per online report as on 6/5/2021 तक देखिए आपके जो ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट है वो इशू नहीं हुए थे। 7 को भी नहीं हुए हैं, आठ, आठ को भी ये समझिए कि आपका लेटर जो है वो इशू नहीं हुआ है। नौ, आठ नौ की वहाँ पर छुट्टी है ऑफिस में, 10 की भी छुट्टी है। और अब आज 11 को आपका जो पहला ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट है वो समझिए कि आज आपके ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट शुरू हो जाएंगे। तैयार होना, तैयार होना तो वो डिस्पैच होना भी स्टार्ट हो जाएंगे। जो हमारे साथी उस इशूइंग अथॉरिटी जो है उसके नज़दीक रहते हैं उनको जल्दी मिलना शुरू हो जाएगा। यानी कि पहले लेटर्स जो हैं सी I S F को वो ये समझिए कि आप 20, लेकिन अभी थोड़ा सा लॉकडाउन की वजह से पोस्ट ऑफिस का भी प्रोसेस जो है वो धीरे चल रहा है, लेकिन फिर भी हम आपको बताते हैं कि आपको 30 मई तक आपको लेटर जो है वो मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, तो आप बिल्कुल तैयार हो जाइए। अब इसमें देखिए कुछ हमारे साथी जिनको लेटर नहीं मिलेगा, प्रॉब्लम होगी, उन वो कौन है, तो यहाँ पर कहा है कि out of 8564 candidates dossiers in respect of 8168 candidates have been found fit in order and ready for issue of offer of appointment and the remaining dossiers. अब 396 कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके डोजियर में कुछ प्रॉब्लम आई है, उनका ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट रुक सकता है। उसमें जो परेशानी आई है उसको दूर करने के बाद ही उनका ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट इशू होगा। अब इसमें निर्देशित किया गया है किसको, जो आईजीज हैं या आईजी ट्रेनिंग है उनको, उनको क्या बताया गया है कि sector inspector general to ensure that chairperson of all dossier scrutiny board shall start issuing provisional, provisional offer of appointment to the candidates immediately whose dossiers are found in order as per RTC allotted through software.
which shall be based on random number technique and seats allotted to the RTC। ये अपना C R C I S F का प्रोसेस है कि आपको आरटीसी आपको अलॉट हो गया है ऑलरेडी और अब आपका ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट इशू होना शुरू हो जाएगा। Dossier scrutiny board shall download the offer of appointment. Offer of appointment का प्रोफॉर्मा है वो आपको नीचे दिखाएंगे और स्पीड पोस्ट के जरिए आपका ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट पोस्ट होने वाला है। इस वीक में ये आज से ये प्रोसेस शुरू हो जाएगा आपका। It is expected that some more dossiers might be cleared in between and hence they may also be given offer of appointment to join the post as per the schedule by the chairperson of dossier scrutiny board. अब ये जो आपका ट्रेनिंग होगा वो कब कब से स्टार्ट होगा, तो ये ट्रेनिंग आपका the candidates will report to RTCs in two batches, that is on twenty six June two thousand twenty first ये फर्स्ट बैच है, and first July two thousand twenty second second batch. However, all candidates of J and K rally and ex-serviceman candidates of both recruitment will report in the second batch. यानी हमारे जितने भी एक्स सर्विसमैन साथी हैं वो दूसरे बैच में, यानी उनकी 1 जुलाई 2021 से होगी, और जो J and K recruitment rally के जो साथी हैं उनकी भी 1 जुलाई 2021 से होगी। अब जो हमारी बहनें हैं उनका सबका ट्रेनिंग सेंटर जो है वो कहाँ होगा और एक्स सर्विसमैन का सबका कहाँ होगा वो क्लियर कर दिया इसमें कि बहनों का सबका आरटीसी एराकोनम, एराकोनम तमिलनाडु में है और एक्स सर्विसमैन जो है उनका आरटीसी बड़वा, बड़वा मध्य प्रदेश में है, वहाँ पर उनका ट्रेनिंग होगा। अब इसके अलावा जो इंटरनल प्रोसेस है उसके बारे में बताया गया है। अब इसमें देखिए कोई धोखाधड़ी नहीं हो जाए उसका भी पूरा ध्यान रखा गया है कि कोई गलत ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट लेकर नहीं पहुंच जाए। Chairperson of dossier scrutiny board who will issue provisional offer of appointment will send their specimen signature to all RTCs in a sealed cover. ये देखिए, ये बहुत ही शानदार बात यहाँ पर लिखी गई है। इससे इसका मतलब ये है कि किसी प्रकार का कोई फ्रॉड इसमें नहीं हो जाए। और ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट जो है उसको नीचे दिया गया है, वो बताया गया है। ये पूरा देखिए यहाँ पर सिग्नेचर हो गया। और इसके साथ ही देखिए इसमें जो है सबसे बड़ी बात जो लेटर एम एच, जो एम एच ए की तरफ से जो लेटर जारी हुआ है, मेडिकल डायरेक्टरेट की जो वैलिडिटी है आपका, जो हमारे बहुत सारे सी I S F के जो साथी थे वो उनको बड़ा डर लग रहा था कि क्या होगा, क्योंकि मेडिकल में तो सभी फोर्सेज में आसाम राइफल को छोड़कर बाकी ज्वाइनिंग मेडिकल में कैंडिडेट्स को आउट करना शुरू कर दिया और बहुत ही जिसको कहते हैं कि वाहियात तरीके से आउट किया है कुछ सेंटर्स पर। तो इसके साथ में देखिए वो जो लेटर है वो अटैच है ऑल डायरेक्टरेट जनरल्स आरटीसीज।
For kind information and necessary action, a copy of MHA under order number 1081 dated 16 July 2020, sorry April, 16 April 2021 regarding extension of validity period of recruitment medical examination in respect of candidates of constable GD examination 2018 from 1 year 12 months to 18 months from the date of fitness to join the service is enclosed herewith. ये जो पॉइंट है अपना कि जो 12 महीने का जो मेडिकल वैलिडिटी होता था पुरान जो मेडिकल गाइडलाइन के अनुसार, उसको अभी 18 महीने का कर दिया गया है। कब से? जब आपका इनिशियल मेडिकल हुआ था उस समय से। तो ये बहुत ही रिलीफ वाला ये काम हुआ है और इस रिलीफ वाले काम से देखिए जो हमारे साथी आउट हो गए उनको तो परेशानी अभी हो रही है, लेकिन अब आउट होना बच जाएंगे। जो अब आप लोग जाएंगे सी I S F में, उनके साथ ये परेशानी नहीं आएगी, उनका नॉर्मल मेडिकल होगा। इसके अलावा यहाँ पर कहा है कि for all for kind information along with copies of revised format of offer of appointment separately for candidates of constable GD exam 2018 and J&K rally. अब अलग-अलग क्यों है उसका मैं आपको बता देता हूँ कि वो फॉर्मेट जो है आपका वो नीचे इसमें दिखा देंगे वीडियो में। इसके अलावा जो candidates of aforesaid recruitment is enclosed herewith, it is requested to upload the same on CISF primary website. CISF की वेबसाइट पर एक नोटिस डालने के लिए कहा गया, वो क्या है, ये एनेक्सर 1 देखिए इसमें ये कहा गया कि फर्स्ट बैच और सेकंड बैच कब से हैं और कितने कैंडिडेट्स का ट्रेनिंग जो है वो इनके लेटर्स इशू हो जाएंगे। जो बच गए उनके लेटर क्यों इशू नहीं होंगे, क्योंकि उनका डोजियर जो है उसमें कोई ना कोई कमी पाई गई है, और वो कमी कौन सी है वो भी आपको मैं बता देता हूँ। कुछ तो उसमें ऐसे हैं जो डोमिसाइल स्टेटस गलत शो हो करके वो भर्ती हो गए। वो फॉर्म जब भरा जाता है उस फॉर्म भरने में एक कलाकारी हुई, उस कलाकारी का सबको नहीं पता था। वो कलाकारी एजेंटों ने कुछ मिलीभगत करके या कुछ लोग जो अंदर का प्रक्रिया जानते थे उन्होंने वो सब किया और वो भर के वो राजस्थान का कैंडिडेट जो है वो अरुणाचल के डोमिसाइल स्टेटस पे भर्ती हो गया। अब अरुणाचल का डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं है तो वो ज्वाइन नहीं कर पाएंगे। वो सी I S F में नहीं, वो दूसरी फोर्सेज में भी है, उनके उनके ज्वाइनिंग रुक गई उन लोगों की। और वो उन्होंने यहाँ पर फ्रॉड तो किया ही किया, उन्होंने उन साथियों की भी वो वैकेंसी खा गए जो वाकई उस अपनी स्टेट की मेरिट में सेलेक्ट हो जाते हैं।
अब ये मेडिकल डायरेक्टरेट जो होम मिनिस्ट्री का जो लेटर है, इसके बारे में कुछ कैंडिडेट्स ये कहते हैं कि अठहत्तर हज़ार छः सौ छियासठ कैंडिडेट्स का की वैकेंसी हो गई, ये कहाँ लिखा हुआ है। देखिए इसको समझने का फ़र्क है, जो समझ सकते हैं इसको वो समझ लेंगे। और अठहत्तर हज़ार छः सौ छियासठ जो है वो कैसे हो गया, उसमें नीचे मैं आपको यहाँ बताने जा रहा हूँ। ये recruitment of constable GD in central industrial security force offer of appointment, ये जे एंड के रैली का प्रोफॉर्मा है। जे एंड के रैली से आप यदि सेलेक्ट हुए हैं तो आपको ये प्रोफॉर्मा मिलेगा। इसमें क्या है आपको बता दिया जाए कि यहाँ पर देखिए बाकी सभी चीज़ें सेम हैं आपका, कि आपका प्रोबेशन पीरियड रहेगा टू इयर्स का, दो साल परिवीक्षाधीन आपकी सर्विस रहेगी, और ट्रांसफ़र आपका कहीं भी हो सकता है यूनियन ऑफ इंडिया में, और आपको विदेश में भी भेजा जा सकता है। आप you are liable to serve in N S G S P G. अब ये देखिए इसमें सी I S F जो है ये बात भी लिख के देती है कि you are liable to serve in N S G S P G और any other force of the country in the broader interest of national security, यानी आपको कहीं भी भेजा जा सकता है, इन फोर्सेज में भी भेजा जा सकता है। अब दूसरी बात देखिए, यहाँ पर जो हमारे ओबीसी और ई ई डब्ल्यू एस जो हैं उनके और एस सी एस टी जो हैं उनके बारे में, उनके लिए भी निर्देशित इसमें किया गया है। क्या है उसमें, in case you belong to S C S T category your appointment will be subject to the caste tribe certificate being verified through the proper channels, and if the verification reveals that your claim to belong to scheduled caste or scheduled tribe as the case may be is false. देखिए आपका जो एस सी एस टी का जो सर्टिफिकेट होगा उसका वेरिफिकेशन होगा, और वो यदि वेरिफिकेशन में गलत पाया जाता है तो आपको आउट कर दिया जाएगा। अब ओबीसी के जो हमारे साथी हैं उसमें क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर का एक पंगा होता है, एक पॉइंट होता है उसमें कि in case you belong to OBC category you are required to submit the original OBC certificate. In addition to this you are also required to submit a declaration about your creamy layer status. अब देखिए क्रीमी लेयर स्टेटस का डिक्लेरेशन कैसे होगा कि आप अपना ओबीसी सर्टिफिकेट ऑनलाइन अभी नया बनवा लीजिए, छः महीने का यदि आपका है अभी तो वो क्रीमी लेयर स्टेटस आपका ऑर्डिनरीली वो शो करता है। क्रीमी लेयर जो है उसको ओबीसी का रिजर्वेशन नहीं मिलता है। आप फॉर्म भरने में हमारे आईटीबीपी के ड्राइवर भर्ती हुई, आईटीबीपी एनिमल ट्रांसपोर्ट हुआ या जो भी हुआ, ऑनलाइन फॉर्म फिल करते समय कुछ हमारे साथी जो हैं उन्होंने गलती कर दिया, कंप्यूटर ऑपरेटर ने गलती से ओबीसी सीएल पे क्लिक कर दिया तो उन वो जर्नल में काउंट हो गए। ऐसा एनिमल उस एनिमल ट्रांसपोर्ट में हुआ, कैंडिडेट को आउट कर दिया गया। अब उसका गलती जो है वो फोर्स ये नहीं मानेगी कि आप कंप्यूटर ऑपरेटर ने गलती कर दिया।
क्योंकि सिग्नेचर तो आपने किए हैं वहाँ पे। तो ये क्रीमी लेयर का जो स्टेटस है उसके लिए आपको हम एडवाइस करते हैं कि आप अपना ओबीसी सर्टिफिकेट अभी तुरंत एक नया बनवा लीजिए। आप सी I S F में ज्वाइन करने जा रहे हैं और आप ओबीसी हैं तो। In case you belongs to E W S, देखिए ई डब्ल्यू एस जो हैं हमारे, उनका भी सर्टिफिकेट लगेगा और उसको भी वेरिफिकेशन होगा उसका डीएम ऑफिस के थ्रू, और वो यदि गलत पाया जाता है तो वहाँ पर मुकदमा भी दर्ज होगा। यहाँ पर देखिए साफ लिखा हुआ है यहाँ पे कि आपका सर्विस तो जाएगा ही जाएगा। Indian Penal Code for production of fake false certificate कि फर्दर एक्शन लिया जाएगा। और आईपीसी में एक्शन यही है कि पुलिस थाने में मुकदमा दर्ज होता है जालसाजी का। Material evidence at a later date to provide that you had not met any of the criteria laid down for recruitment like domicile. अब देखिए डोमिसाइल, डोमिसाइल तो ये राज्यवार भर्ती होती है तो डोमिसाइल सबसे बड़ा पॉइंट है। Category S C S T O B C वाला, educational, physical and medical standards etcetera, your provisional call up notice will be cancelled. You will be, you will further be liable to be terminated in case of the mistake coming to the knowledge of the department after your joining in the service. Terminate हो जाएंगे। The recruitment made through special recruitment release was for the residents of J&K and Ladakh UT only. Your appointment is provisional and is subject to the status of domicile. अब देखिए डोमिसाइल स्टेटस लद्दाख और यूटी का जिनका होगा वही ज्वाइन कर पाएंगे। यदि इसमें फिर कोई गलती पाई जाती है तो वो आउट हो जाएंगे। Your appointment, अब देखिए यहाँ पे कोर्ट केस के बारे में अपॉइंटमेंट, ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट, जो हमारे जो ज्वाइनिंग हुआ बीएसएफ के और जो दूसरे फोर्सेस के ज्वाइनिंग आए, उनमें हमें नहीं लगता कि इस तरीके से कोर्ट केसेस के बारे में जो है डिटेल दिया गया रिट याचिकाओं की। हाँ, उसमें जो आपका फाइनल रिजल्ट निकला था उसमें कुछ तीन या चार रिट याचिकाओं का रेफरेंस दिया हुआ है। तो यहाँ लिखा है कि your appointment will be subject to outcome of following writ petitions pending before the honourable high courts of Jammu, high court of Jammu Kashmir at Jammu. क्योंकि ये जम्मू कश्मीर की भर्ती थी, जम्मू कश्मीर के निवासियों और लेह के निवासियों ने इसमें भाग लिया था, लद्दाख के, तो ये केस भी कहाँ करेंगे, ये जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में ही करेंगे। तो इसमें रिट याचिकाएं पेंडिंग चल रही हैं। ये देखिए Rakesh Sharma versus Union of India and others, Amit Chandel versus Union of India and others, Arshad Ali Khan and another versus Union. ये जो जितना भी रिट पिटिशंस है, यदि इनका फैसला कल को आता है और उस फैसले का रिजल्ट पर परिवर्तन हो जाता है, रिजल्ट चेंज हो जाता है, यानी कि कुछ नए साथी आ जाते हैं, तो वैकेंसी तो देखिए जाहिर सी बात है कि वैकेंसी जो है वो अब सी I S F ज़्यादा कैसे भर्ती कर लेगी, जो वैकेंसी जो है वो तो उतना ही रहेगा। जो कोर्ट केस के हमारे साथी हैं उनको ये बात हम समझाना चाह रहे हैं कि आपने कोर्ट केस किया था, मेडिकल के लिए आपने किया था, या आपका रिजेक्शन स्लिप था उसके लिए आपने किया था, आपका रिजेक्शन स्लिप कैंसिल कर दिया कोर्ट ने, सेट असाइड कर दिया और आपका री मेडिकल हो गया तो आपका कोर्ट केस ख़त्म हो गया। अभी लॉकडाउन की वजह से मूवमेंट हमारे यहाँ पे राजस्थान में नहीं हो रहा है, दिल्ली हम नहीं जा पा रहे हैं, वरना हम इस, इस पॉइंट को हम डिस्कस करने वाले थे। हमारी बात हो गई सुप्रीम कोर्ट एडवोकेट से, उन्होंने भी हमें ये बताया कि जो ज्वाइनिंग है उसका नहीं था कोर्ट केस, कोर्ट केस था कि मेरा मेडिकल करवाया जाए, मेरा उनका मेडिकल हो गया, उसके बाद में कोर्ट केस ख़त्म हो गया। इस दौरान यदि रिजल्ट निकल गया तो वैकेंसी तो खाली नहीं रखी गई। ये उस समय वैकेंसी एक खाली रखवाने के लिए कुछ हमारे हाई कोर्ट्स में जो दरख्वास्त लगी थी उसमें ये प्रार्थना की गई थी कि एक वैकेंसी खाली रखी जाए। अब जो वैकेंसी खाली रखने के जो ऑर्डर हुए वो तो बाद में हुए हैं, तब तक तो ज्वाइनिंग हो चुकी है, वो कैंडिडेट तो एक एक महीने का वेतन भी ले चुके हैं जो सेलेक्ट हो गए थे, तो उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। अब देखिए वेटिंग वाला जो है पॉइंट वो भी आपको बता दें कि जो आपका डेडलाइन दिया है इसमें, ये जो ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट है इसमें डेडलाइन दिया गया है कि if you accept the above mentioned terms and conditions you may report to principal on. अब देखिए इसमें ऑन यानी एक सात दो हज़ार इक्कीस, रिपीट फिर रिपीट किया है कि एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस forenoon for the joining for joining the post of constable GD in the C I S F, यानी कि आपको पहले नहीं जाना है, आपको एक को ही रिपोर्ट करना है। जैसे सीआरपीएफ ने बुलाया कि ऑन और बिफोर 15 मार्च, अब ऑन और बिफोर 15 मार्च में कुछ हमारे साथी ऐसे थे कि जो 1 मार्च को ही चले गए, उनको भी घास कटाई में लगा दिया वहाँ पे, और जिनको पता था कि मुझे घास कटाई में लगा दिया जाएगा वो 15 को पहुँचे। अब वेतन जो है जो एक जो एक तारीख को पहुँचे थे उनको क्या एक तारीख से वेतन मिलेगा? नियमानुसार तो एक तारीख से ही मिलना चाहिए, वो जिस दिन आ गए वहाँ पे उस दिन से उनकी ज्वाइनिंग शुरू हो गई। उसको बाद में अलग से डिस्कस करेंगे उस पॉइंट को। अब यहाँ पर देखिए और क्या कहा गया है, यहाँ पर ये कहा गया है कि in case you fail to report to the training centre by, अब एक सात को आप नहीं जाते हैं, it will be presumed that you are not interested to accept this offer and the candidature will automatically stand cancelled. However, if you are not able to report to the principal RTC for joining The constable GD in the CISF by due to unavoidable or compelling circumstances. देखिए यहाँ पर CISF जो है अपने ज्वाइनिंग लेटर में ट्रेनिंग एक्सटेंशन के बारे में भी लिख कर देती है। बाकी फोर्सेस में भी ट्रेनिंग एक्सटेंशन का प्रोसेस है, सेम प्रोसेस है, लेकिन वो लिख कर नहीं देते, इसलिए कैंडिडेट्स को पता नहीं चलता। यहाँ पर ये नहीं है कि आपको रीजन जो क्या आप, आप ऐसा नहीं रीजन दे सकते कि पंद्रह दिन बाद में मेरे भाई की शादी है तो मैं वो अटेंड करके आऊँगा, वो रीजन नहीं चलेगा। अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस यानी आपकी मदर जो है वो बहुत सीरियस हैं, आपके फादर की तबीयत बहुत ख़राब है, उसके मेडिकल पेपर्स हैं, आपके फादर का ट्रीटमेंट चल रहा है, आप कहेंगे कि मैं खुद बीमार हूँ तो आप वो उस वहाँ तो आप फंस जाएंगे, क्योंकि आप जो मेडिकल पेपर्स आप प्रोड्यूस करेंगे वो मेडिकल पेपर्स की भी इंक्वायरी हो जाएगी। इंक्वायरी तो आपके, आप अपने फादर के प्रोड्यूस करेंगे उसकी भी हो जाएगी इंक्वायरी। तो गलत पेपर्स नहीं प्रोड्यूस करना है। यदि वाकई आपके साथ में ऐसी प्रॉब्लम है कि कुछ हमारे साथियों ने पूछा था हमसे, आप लोग मैसेज करते हैं, कॉल पर भी बात करते हैं कि मेरा फा-, मेरे फादर की तबीयत बहुत ख़राब रहती है और मैं मेरे यहाँ पर देखभाल वाला कोई नहीं है, तो मैं अभी छोड़कर उनको नहीं जा सकता, नहीं जा सकते, तो आप एक्सटेंशन के लिए दरख्वास्त लगा सकते हैं कि आपको कितने समय का एक्सटेंशन चाहिए, और कॉम्पिटेंट अथॉरिटी उसको जांच करेगी, उसको कंसीडर करती है, तो वो कितने का आपको देते हैं ये उन पर डिपेंड करता है। Your request for extension should reach the principal RTC by 28 जून 2021 तक आपका रिक्वेस्ट जो है वो यदि पहुंच जाएगा तो उसका, उसके ऊपर प्रोसेसिंग हो जाएगी, यानी आप ज्वाइन नहीं करते हैं एक तारीख को तो भी चलेगा। लेकिन यदि आप जाएं भी नहीं वहाँ पर और आप रिक्वेस्ट भी नहीं भेजें और अनविलिंग भी नहीं भेजें तो इसका मतलब वो आपका लेटर क्या होगा उसके बारे में भी आपको बता देते हैं। अब यहाँ पे कहा है कि through speed post only failing which it will be presumed that you are not interested to join and your call up notice will be cancelled. यानी आप एक तारीख तक न तो आप उपस्थित होते हैं एक तारीख को, ना ही आपका 28 जून तक आपका जो ट्रेनिंग एक्सटेंशन का रिक्वेस्ट है वो पहुंचता है, तो क्या होगा कि आपका जो ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट है वो कैंसिल समझा जाएगा। यानी कि जो दूसरा जो लेटर है वो सी आई एस एफ चाहे तो आपको भेजे ना भेजे। ये ऐसा पहली बार हो रहा है कि फर्स्ट ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट जो है, पहली बार जो लेटर आता है उसमें ये बात लिखी है आ रही है। और ये इसकी वजह है कि जो हमारे साथी जो दिल्ली में प्रोटेस्ट किए, धरना प्रदर्शन किया, ये सब कार्रवाई उस पर हो रही है कि जो ज्वाइन नहीं करेंगे उनके लिए दूसरे साथियों को क्या मौका दिया जा सकता है।
जम्मू कश्मीर रैली जो है उसमें मैं आपको बता देता हूँ कि जम्मू कश्मीर रैली में भी कुछ हमारे साथी ऐसे हैं कि जो सी I S दोनों जो दो जो दोनों ही भर्तियों में सी I S F में भर्ती हुए हैं, या दोनों ही भर्तियों में वो बी एस एफ में भर्ती हुए हैं, या एक में बी एस एफ में भर्ती हुआ है, दूसरे में सी आर पी में भर्ती हुआ है, या सी I S F भर्ती हुआ है। ऐसे बहुत सारे हमारे साथी हैं जो जम्मू कश्मीर रैली की जो स्पेशल भर्ती हुई उसमें। तो उन वैकेंसी का क्या होगा? वो तो जाहिर सी बात है कि वो एक कैंडिडेट जो दो जगह भर्ती हो रहा है वो ज्वाइन तो एक में ही करेगा। तो सबसे पहली बात तो ये थी कि ये जो स्पेशल रैली रिक्रूटमेंट था ये बाद में होना चाहिए था, ये गलत टाइम पर हुआ क्योंकि उस समय तो ऑलरेडी सिपाही भर्ती की प्रक्रिया चल रही थी। यदि वो स्पेशल रिक्रूटमेंट जो था वो अब होता, वो 21 जनवरी को जब फाइनल रिजल्ट आ गया था उसके बाद होता, तो हमारे उन साथियों को मौका मिलता जो अभी जम्मू में, श्रीनगर में वहाँ पर भूख हड़ताल पर बैठे हुए थे कि वैकेंसी बढ़ाई जाए, हमें ज्वाइनिंग दी जाए। लेकिन वो प्रोसेस है गवर्नमेंट की और वो हो गया जो पीछे हो गया। अब जो आगे आने वाला है उसकी बात करते हैं। अब देखिए यहाँ पर कहा गया कि the decision of the competent authority shall be final and binding, there will be no appeal against the order of the competent authority. यानी कि आप इस डेट को ज्वाइन नहीं करते हैं और उसके बाद दो महीने बाद आपका मन करता है कि मेरे को जाना चाहिए था, जैसे हमारे एस एस ये जो सी आर पी एफ के, सी बी एस एफ के जो साथी हैं उनका भी मन करता है कि वो या तो गए नहीं या जाके एक दिन बाद में, दो दिन बाद में वापस आ गए और अब मन कर रहा है कि अब चला जाऊं तो अब चला जाऊं। वहाँ पर ननिहाल नहीं है, नानी का घर नहीं है वहाँ पे कि आपका जब मर्जी करे तब आप छोड़ के आ जाएं और जब मर्जी करे तब चले जाएं। तो जो हमारे साथी ज्वाइन करने जा रहे हैं उनसे भी हम ये अनुरोध करेंगे, उनको ये एडवाइस करने की कोशिश करेंगे कि वहाँ जाके मन लगाना है, ऐसा नहीं है कि दो दिन बाद में वापस आने की कोशिश करें। अब अटेस्टेशन फॉर्म के बारे में बताया गया है, करेक्टर सर्टिफिकेट आपको चाहिएगा वो सब बताया गया है। ये फॉर्मेट यदि आपको चाहिए आप एक व्हाट्सएप मैसेज हमें कीजिए, C I S F joining लिख कर हम आपको ये सेंड कर देंगे। करेक्टर एस एच ओ का आपको एक पुलिस का आपको रिपोर्ट चाहिए वो सब आपके उसमें साथ में आएगा। प्रोफॉर्मा जो है, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, ये सब आपको चाहिए, पूरा डिटेल आपको आएगा। आपका एटीएम होना चाहिए, आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में खाता आपका खुल गया हो, चेकबुक हो उसका, ये सब फॉर्मेलिटी आपको, पैन कार्ड हो, ये सब आपको कंप्लीट रखनी है। दूसरी बात एक यहाँ पर आपको टी ए डी ए आपको एडमिसेबल नहीं होगा फॉर this journey, यानी कि पहली बार आप ज्वाइनिंग पे जा रहे हैं तो इसमें टी ए डी ए नहीं होगा। उसके बाद आप वहाँ पे आप सरकार के कर्मचारी हो जाते हैं, उसके बाद आपका टी ए डी ए चालू होगा।
Please keep checking the CISF website on daily basis for any likely changes in reporting date which may be made taking into account the emerging COVID-19 situation. अब देखिए यहाँ पर ये कहा गया है कि जो पहले ही हमने भी आपको बता दिया था कि कोविड नाइन्टीन सिचुएशन जो है उससे ये डेट वेरी भी हो सकती है कि अभी क्या सिचुएशन रहती है, क्योंकि अभी तो बहुत सारे स्टेट में, जैसे हम राजस्थान की बात करें तो यहाँ पर तो अभी दो वीक के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है वो भी बंद हो गया है। तो यदि वो आगे एक्सटेंड हो जाता है वो, तो ये आपका डेट जो है वो भी एक्सटेंड हो सकती है। लेकिन 99% जो है आप रेडी रहिए कब से जो डेट ऊपर बताई गई है उसके अनुसार, यानी आपको 1 जुलाई या आपको 21 जून। अब कौन से में आपका नंबर आता है वो, और कौन सा आपको ट्रेनिंग सेंटर मिलता है वो, अब ट्रेनिंग सेंटर कौन-कौन से हैं वो भी आपको दिखाएंगे यहाँ पे। अब देखिए ये सेकंड बैच जो कांस्टेबल जीडी 2018, तो वो उस, उसमें भी पूरा बताया गया है डिटेल। इसमें भी कोर्ट केसेस के बारे में बात की गई है कि कौन-कौन से कोर्ट केसेस हैं। तो वो कोर्ट केसेस वो हैं जिसमें देखिए वैकेंसी खाली रखने का ऑर्डर कर दिया जाता है। कुछ हमारे साथियों ने पूछा कि SSC GD का फाइनल रिजल्ट निकला था, उसमें मेरा कोर्ट केस का नंबर जो है नीचे रेफरेंस में क्यों नहीं आया। तो वो जो मेडिकल अपील रिजेक्ट होने वाले या मेडिकल के जो हमारे साथी हैं उनका वैकेंसी खाली रखने का ऑर्डर नहीं हुआ था पहले, और वैकेंसी खाली रखने का ऑर्डर नहीं हुआ वही सबसे बड़ी यहाँ पे प्रॉब्लम हो गई कि रिजल्ट निकल गया, वैकेंसी तो फिल हो गई, तो जो हमारे कोर्ट केस वाले साथी हैं उनको क्या करना पड़ेगा, वो इंतज़ार ही करते रहेंगे या उनको आगे कार्रवाई करनी चाहिए। तो वो वैकेंसी जब नहीं है तो आगे बिल्कुल कार्रवाई करनी पड़ेगी, और कार्रवाई अभी नहीं आपको बाद में भी करनी पड़ेगी। आपको अपना सीनियरिटी जो है उसके लिए भी आपको लड़ना पड़ेगा, क्योंकि आपका ज्वाइनिंग बाद में होता है तो आपको जो आप अपने बैच के जो साथी हैं उनसे आप जूनियर हो जाते हैं। अटेस्टेशन फॉर्म ये सब बताया गया है, पूरा पूरा सेम वही प्रोसेस है जो ऊपर उसमें दिया है। ट्रेनिंग सेंटर्स कौन-कौन से हैं cisf के, उनको भी आपको दिखा देते हैं। देखिए ये देखिए ये हमारे ट्रेनिंग सेंटर हैं आरटीसी बड़वाह, तो बड़वाह है मध्य प्रदेश में, बहरोड, बहरोड राजस्थान में है, दिल्ली के नज़दीक है ये। भिलाई आपको पता है, भिलाई तो हमारा इंडस्ट्रियल सिटी है, छत्तीसगढ़ में है। देवली भी राजस्थान में है, जयपुर के पास में है ये। मुंडाली, मुंडाली और एराकोनम, एराकोनम तमिलनाडु में है। मुंडाली मैं आपको बता देता हूँ, मुंडाली उड़ीसा में है। तो अब आपको कहाँ पहुँचने का ऑर्डर मिलता है उसके लिए आप बिल्कुल तैयार रहिए और अपना पूरा तैयारी कर लीजिए। सी I S F के हमारे साथी जो हैं उनको डिले हो गया, उनको बड़ा टेंशन हो रहा था, तो आपका भी ज्वाइनिंग लेटर बिल्कुल रेडी है। थ्रिल और रोमांच से भरपूर सी I S F की वर्दी के लिए हो जाइए तैयार। जय हिंद।